हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू दा ब्लूमिंग बड़ आज है पुर्णिमा यानि हनुमान जयन्ति तो मैंने पहले दिन मैं दिखाई थी पिछले ब्लॉग में कि मैं पुसाद दूर्णिमा यानि हनुमान जयन्ति तो इन ही फोटो की मुझको पुसाग सिलनी थी मेंदिपूर बाला जी और सालासर बाला जी के लिए को कि साल में दो पुर्णिमा को हम लोग नई पुसाग पैनाते हैं और बाकी टाम जैसे भी हो जाता है वैसे कर लेते हैं मतब इदम नई पुसाग जरूरी नहीं है लेकिन इस दो पुर्णिमा में जरूरी होता है इस वाली पुर्णिमा में और एक आसोच की पुर्णिमा में तो यहां पे सब भूग के लिए सब त्यारी कर लिए और पुर्णिमा की जोथ हम लोग एक किचन में भी लेते हैं अलग से एक जोथ लेते हैं और इधर में अलग से बा मंदिर वापस कि वापस सब थो तक लाइन हो तो वहां तक पूरी लम्बी लाइन थी तहां भापस आ गये थे क्योंकि धूब बहुप बढ़ा थी और गर्मी भी बहुत लग रहा था और मतुच एक ब्यर घंट कि आम लोग को लाइन में लगने ही पड़ता इतनी ज्यादा भीर थी फिर वापीस आगे ते फिर अम लोग घर में पूरा फिर सल्टा उल्टा के नास्ता उस्ता करा के फिर में 11 बजे मंदिर में आई थी तो बहुत सुंदर से दर्शन हो गया हलकी हलकी भीर थी हो तो आज द क्रिम होती ही मीठा था तो को खा सकते तो और ऐसे आज के दिन बाहर काम नहीं खाते है क्योंकि उसमें लहसुन प्याज भी रहते हैं तो आज के दिन न तो बनाते न तो खाते हैं तो यहां से आम लोग ने सौफ्टी ली स्नीकी है बहुत अच्छा है इहां से कभी आप परीदी हम लोग के साथ में नहीं थी क्योंकि उसकी क्लास थी तो में गई वी थी और परीदी के लिए भी मैंने पैक करा लिया था डिम्पल अपने लिए दो ली थी देखो कितने मज़े से खा रहे हैं आज के दिन साम को भी हम लोग आर्टी में जाते हैं कि अगरेशन भी बहुत अच्छी वी थी और भीर तो पुछे इमत बहुत ज्यादा भीर थी और उतनी सवा मनी भी लगी थी बहुत भीर थी देखिए लेकिन बहुत अच्छा लग रहा था जी आप लोग भी धर्शन कर लेजे आर्टी के बाद फिर हम और ये कॉस्मोस चले गए थे क्योंकि वहां से ब्यार से आइस्क्रीम लेनी थी क्योंकि बच्चों की डिमांड थी बहुत दिन सो लोग बोल रहे थे तो फिर ये फ्री थे उसमें तो बोले आज ले ले लेते हैं तो वह लेके फिर हम लोग थोड़ा सा फ्रूट्स लेते हुए हम लोग वहां से आए तो अशाव दिन भर का टाइम ऐसे ही बीथ हम लोगों को हनुमान जैनती और आप सब रोगों को बहुत सुख काम नाँ है हनुमाच जैनती की जिन लोगोंने चैनल को सब्सक्राइब ने कर एलों को बहुत सारह तैंक यूअ लाइक जरूर करेगा और कमेंट प्लीज जरूर करेगा थेंक यू टेक केर बाई बाई